हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Libre ऑफिस कैल्क को लेकर के है। Libre ऑफिस कैल्क में आज नया क्या है आइए समझते हैं। देखिए Libre ऑफिस कैल्क में हम बात करेंगे डिपेंडेबल ड्रॉप डाउन बनाने की। तो यहाँ पर देख सकते हैं टाइप ऑफ आइटम मैंने लिख रखा है। ये टाइप ऑफ आइटम है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स है, ग्रोसरी है, फास्ट फूड है, ठीक है। और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम की बात करें तो लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, कीबोर्ड है, माउस है। आप इस रेंज को लंबा भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रोसरी, जिसमें लिखा हुआ है शुगर, कैरावे राइस, और यहाँ पे फास्ट फूड की बात है तो बर्गर है, पिज़्ज़ा है, चिली पोटैटो है। तो अब हम क्या करेंगे, डिपेंडेबल बनाएंगे। तो डिपेंडेबल बनाने के लिए सबसे पहला काम क्या करना है आपको कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक लिखा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक्स, इसको कॉपी कर लीजिए और कॉपी करने के बाद ये पूरा रेंज आप सेलेक्ट करिए, ठीक है। और रेंज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आइए और यहाँ पर इसको नाम दे दीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स। तो वही चीज़ मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, और एंटर प्रेस कर देता हूँ। तो अब इस रेंज को जब देखेंगे तो इस रेंज को मैंने नाम दे दिया इलेक्ट्रॉनिक्स और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स दिखाई भी पड़ रहा है, ठीक है। इसी तरीके से इसको कॉपी कर लेते हैं, ग्रोसरी लिख देना है, ये लिखिए ग्रोसरी, कुछ इस तरीके से ये लिख दिया ग्रोसरी। तो ये हो गया ग्रोसरी, ओके। और ग्रोसरी लिखने के बाद क्या करना है आपको, सिंपली एंटर प्रेस कर देना है, एंटर। तो ये एंटर प्रेस कर दिया। अब इस रेंज को नाम दे दिया गया ग्रोसरी, ठीक है। इसी तरीके से फास्ट फूड वाली बात कर लेते हैं। ये जो फास्ट फूड है इसको हम कंट्रोल C प्रेस करके कॉपी कर लेते हैं और फिर ये जो रेंज है ना, इतनी रेंज को हम एक नाम दे देंगे फास्ट फूड। क्या नाम दे देंगे, फास्ट फूड। तो यहाँ पे कंट्रोल वी प्रेस कर दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। एंटर जैसे ही प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको तीन नाम दिखाई पड़ेंगे, पहला इलेक्ट्रॉनिक्स, दूसरा फास्ट फूड, तीसरा ग्रोसरी। अब ये ये तो हमने बना लिया, लेकिन अब हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखना है आइटम नेम, ठीक है। टाइप ऑफ टाइप, टाइप मैंने यहाँ लिख दिया टाइप, ठीक है, ये टाइप लिख दिया। और यहाँ पर आइटम की बात करेंगे तो आइटम यहाँ पे लिख देता हूँ मैं I T E M. अब यहाँ पर समस्या ये है कि हम चाहते हैं यहाँ पे सेलेक्ट करें उसी से रिलेटेड चीज़ों के नाम आए, तो इसके लिए क्या करना होगा, ड्रॉप डाउन बनाना होगा। तो डेटा टैब पे चलेंगे, ये जो डेटा टैब है यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद वैलिडिटी ऑप्शन पे जाना है आपको, वैलिडिटी, ठीक है। जैसे ही वैलिडिटी ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई पड़ेंगी, लाइक ऑल वैल्यू है और तमाम चीज़ें। तो आपको क्या करना है, आपको सेल रेंज सेलेक्ट करना है। क्या सेलेक्ट करना है, सेल रेंज। जैसे ही सेल रेंज सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं ये सोर्स आ गया है। अब इन तीन यहाँ पे ये जो मैंने लिख रखा है इन तीनों को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से पकड़िए और इन तीनों को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, यहाँ से ओके कर दीजिए, ठीक है। तो जैसे ही अब यहाँ पे आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको इस तरीके से ये दिखाई पड़ेगा। अब यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जैसे ही हम आते हैं तो फिर वापस से चलना है डेटा टैब पर, और डेटा टैब पर जाने के बाद वहीं पर हमें चले जाना है, यानी कि वैलिडिटी पर जाकर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे सेम विंडो ओपन होगी। यहाँ पर जाकर के वापस से आपको सेल रेंज सेलेक्ट करना है और सेल रेंज सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, सिंपली ये जो रेंज है ना, ये देखिए ये कौन सी रेंज है, ये सेल रेंज, ये है E one, E two, E three, E four. तो आपको सिंपली यहाँ पे इज इक्वल टू इनडायरेक्ट का फॉर्मूला लगाना है कुछ इस तरीके से। ये लगा दिया इनडायरेक्ट का फॉर्मूला और यहाँ पर लिख दीजिए E one, E two, E three, E four. तो आपको केवल ई फोर भर टाइप कर देना है, ब्रैकेट को क्लोज करना है और यहाँ से ओके कर देना है, तो बस काम हो जाएगा आपका। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको एक ड्रॉप डाउन दिखाई पड़ेगी। तो ये तो ड्रॉप डाउन पहले से ही बनी हुई थी। अगर आप इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको केवल इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम्स नज़र आएंगे, ठीक है। यहाँ से जब आप चेंज करेंगे, फिर देखिए यहाँ पर अगर मैं चेंज करता हूँ तो क्या होता है, यहाँ पे ग्रोसरी अगर मैं कर देता हूँ तो ग्रोसरी में क्या क्या है, शुगर है, कैरावे है, राइस है। तो यहाँ पर आते हैं, अब देखते हैं यहाँ पर क्या आ रहा है ड्रॉप डाउन में। तो यहाँ पे देखेंगे शुगर, कैरावे और राइस ही आपको मिल रहा है। इसी तरीके से आप फास्ट फूड भी सेलेक्ट कर सकते हैं और फास्ट फूड में वो आइटम्स आपको नज़र आएंगे। ओके, आई होप कि बात समझ में आ गई होगी आपके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आपसे शेयर करें। Thank you for watching this video.